हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के टाइमली अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को Subscribe करें, बेल आइकॉन भी दबाएं, जिससे कोई भी वीडियो या आवश्यक जानकारी आपसे मिस ना हो पाए। धन्यवाद।
नमस्कार, मैं हूं वैभव नाथ शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे 13 अगस्त के पंचांग, राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत 2078 मास चल रहा है श्रावण का, तिथि शुक्ल पक्ष की पंचमी की तिथि है, शुक्रवार का दिन है, नक्षत्र हस्त, योग है साध्य और करण है बालव। और व्रत पर्व और त्यौहार की अगर बात करते हैं तो बड़ी ही विशेष तिथि, बड़ा ही महत्वपूर्ण पर्व जिसे Nag Panchami के नाम से हम लोग जानते हैं, वो आज मनाया जा रहा है। Nag Panchami पर कालसर्प दोष, पितृदोष इत्यादि के बहुत अच्छे उपाय होते हैं। इससे लोगों के जीवन में आ रही दुख बाधाएं, कष्टों से उनको मुक्ति मिल जाती है। तो आज का जो महा उपाय होगा वो भी काल सर्प से संबंधित होगा, लेकिन उससे पहले बात करेंगे आज के राशिफल की। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों के लिए आकस्मिक धन लाभ के योग आपके लिए बनते हैं आज के लिए, और भविष्य में लाभ की स्थिति आपके लिए बनेगी, उसके लिए आज का दिन बहुत ही महत्वपूर्ण है। आज आप जो अपने व्यापार से जुड़े हुए, अपने करियर से जुड़े हुए निर्णय करेंगे, वो भविष्य में आपको मजबूत लाभ दिलाए, ऐसी स्थिति आपके लिए बनती है। ओम वाणी प्रदाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और कार्य की अनदेखी करने से आपको बचना चाहिए। वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए भागदौड़ के बावजूद कार्यों में अपेक्षित सफलता नहीं मिलने से मन व्यथित रहेगा। ओम वागीशाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और कार्य की गुप्त बात आप हर किसी से चर्चा न करें। मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए आज कार्यक्षेत्र में बहुत बड़ा नुकसान होने की स्थिति आपके लिए दिखाई देती है, तो अपने फाइनेंसेस पर आपको, अपने अर्थव्यवस्था पर आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना होगा। किसी को रुपए पैसे उधार देने से बचिए और ओम वरदाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। मानसिक थकान और उदासीनता को आप अपने ऊपर हावी न होने दें। कर्क राशि। कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए कारोबार अच्छा चलेगा, धन लाभ की स्थिति रहेगी, प्रॉपर्टी में निवेश और कार्य विस्तार की योजनाएं आज आप बना सकते हैं। ओम लंबोदराय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और किसी का दिल दुखाने से आपको बचना चाहिए। सिंह राशि। सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए शारीरिक और मानसिक रूप से थकान का अनुभव करेंगे। ओम रमाचिरताय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। भाई बंधु के साथ वाद विवाद करने से आपको बचना चाहिए। कन्या राशि। कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए कारोबार अच्छा चलेगा, धन लाभ की स्थिति रहेगी। ओम मूषक वाहनाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। निवेश से आपको बचना चाहिए। तुला राशि। तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए कार्यक्षेत्र में काम की अधिकता रहेगी और दिन भागदौड़ में बीतेगा। ओम मुनि स्तुत्याय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। गरीब व्यक्ति का अनादर अपमान करने से आपको बचना चाहिए। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए कारोबार अच्छा चलेगा और कार्य में सफलता मिलने से धन लाभ की स्थिति रहेगी। ओम माइने नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और क्रोध करने से आपको बचना चाहिए। <clears throat> धनुराशि। धनुराशि वाले जातक लोगों के लिए अधिकारी आपके काम से प्रसन्न रहेंगे। प्रॉपर्टी में निवेश आपके लिए लाभदायी सिद्ध होगा। ओम विभुदेश्वराय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। किसी का दिल दुखाने से आपको बचना चाहिए।
मकर राशि। मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए आध्यात्मिकता और धार्मिक कार्यों के प्रति आपका रुझान बढ़ेगा। ईश्वर भक्ति मन को शांति प्रदान करेगी। ओम विनायकाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। बड़े वादे, बड़े कमिटमेंट करने से आपको बचना चाहिए। कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए व्यापार धंधे में लाभ की स्थिति रहेगी, लेकिन अनावश्यक खर्चों की भी अधिकता इस दौरान आपके साथ रह सकती है। ओम विधय नमः मंत्र का 108 बार जाप करना चाहिए। निर्णय लेने में बहुत जल्दीबाजी आपको नहीं दिखानी चाहिए। मीन राशि। मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए पुराने मित्रों से मुलाकात होगी जो आपके लिए लाभदायी सिद्ध होगी। कोई रुका हुआ, कोई अटका काम किसी मित्र की सहायता से उसके माध्यम से पूरा हो सकता है। ओम विघ्न राजाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। पार्टनर से झगड़ा या वाद विवाद आपको नहीं बढ़ाना चाहिए। तो दोस्तों, ये तो बात रही आज के 12 राशि की। हम लोगों ने जाना ग्रह नक्षत्र की स्थितियाँ क्या कहती हैं और दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब हम लोग बात करेंगे आज के महा उपाय की, जिसमें मैं आपको कालसर्प दोष के अचूक और अकाट्य उपाय बताने जा रहा हूं। इनको बहुत ध्यान से सुनिए, किस तरीके का कालसर्प आपकी कुंडली में है उसका निवारण आप बहुत आसानी से कर सकते हैं। कालसर्प दोष का नाम सुनते ही लोगों के मन में भय उत्पन्न हो जाता है, क्योंकि जिन लोगों की कुंडली में यह दोष होता है उन्हें अपने जीवन में अनेक प्रकार की कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। लेकिन शास्त्रों के अनुसार कालसर्प दोष मुख्य रूप से 12 प्रकार के होते हैं। इसका निर्धारण जन्म कुंडली को देख करके ही किया जा सकता है। प्रत्येक कालसर्प दोष के निवारण के लिए कुछ अलग-अलग उपाय मैं आपको बताने जा रहा हूं। आप अपने ज्योतिषी से बात करके कि कौन सा योग आपकी कुंडली में बन रहा है उसका आप निवारण कर सकते हैं। सबसे पहला जो कालसर्प का प्रकार है वह है अनंत कालसर्प दोष। अनंत कालसर्प दोष होने पर श्राद्ध पक्ष में एक मुखी, आठ मुखी या फिर नौ मुखी रुद्राक्ष धारण कर सकते हैं। नौ मुखी रुद्राक्ष पहनना होता है तो अगर आपको नौ मुखी ना मिले तो आप एक मुखी और आठ मुखी पहन सकते हैं, और अगर नौ मुखी मिल जाता है तो फिर एक नौ मुखी पहन करके भी आपका काम हो जाता है। यदि इस, इस दोष के कारण स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता हो तो श्राद्ध पक्ष के दौरान रांगे की एक से बने हुए एक सिक्के को जल में प्रवाहित करने से आपको रोगों में बहुत चमत्कारी रूप से लाभ अनुभव होने लगता है। दूसरा कालसर्प दोष का प्रकार है कुलिक कालसर्प दोष। कुलिक नाम के कालसर्प दोष होने पर श्राद्ध पक्ष में दो रंग वाला कंबल या गर्म वस्त्र आपको दान करना चाहिए किसी जरूरतमंद व्यक्ति को, किसी गरीब व्यक्ति को। दूसरा उपाय यह कि चांदी की एक ठोस गोली बनवा करके उसकी पूजा करें और उसको अपने पास आपको सदैव रखना चाहिए। तीसरा कालसर्प का प्रकार है वासुकी कालसर्प दोष। वासुकी कालसर्प दोष होने पर रात्रि को सोते समय सिरहाने के पास थोड़ा सा बाजरा रखना चाहिए और सुबह उठ करके उसे पक्षियों को खिला देना चाहिए।
और श्राद्ध पक्ष के यानी पितृपक्ष के दौरान किसी भी दिन लाल धागे में तीन, आठ या फिर एक नौमुखी रुद्राक्ष आप धारण कर सकते हैं। एक आपको तीन मुखी रुद्राक्ष धारण करना है, एक आठ मुखी करना है, या अगर आप दो अलग अलग रुद्राक्ष नहीं पहनना चाहते, सिर्फ एक पहनना चाहते हैं, तो सिंपली नौ मुखी रुद्राक्ष एक दाना आप धारण कर लेंगे तो आपको उससे लाभ मिल जाएगा। जो चौथा प्रकार है कालसर्प दोष का, वो है शंखपाल कालसर्प दोष। शंखपाल कालसर्प दोष होने पर पितृपक्ष के दौरान किसी भी दिन 400 ग्राम साबुत बादाम जल में आप प्रवाहित कर दें, बहते जल में बहा दें तो भी फायदा मिलता है। शिवलिंग पर दूध से अभिषेक करना चाहिए और ये सारे उपाय आप पितृपक्ष में करने के साथ साथ नाग पंचमी की तिथि जो है वो कालसर्प दोष के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण मानी जाती है। तो कालसर्प दोष के निवारण के लिए नाग पंचमी और पितृपक्ष दोनों बहुत महत्वपूर्ण समय है, तो नाग पंचमी में भी कर सकते हैं और पितृपक्ष में भी कर सकते हैं। इसके बाद पांचवां प्रकार है कालसर्प दोष का पद्म कालसर्प दोष। पद्म कालसर्प दोष होने पर नाग पंचमी में या श्राद्ध पक्ष के किसी भी दिन से प्रारंभ करते हुए 40 दिनों तक लगातार रोज सरस्वती चालीसा का जातक को, जो पीड़ित व्यक्ति है उसको पाठ करना चाहिए और जरूरतमंद व्यक्ति को पीले वस्त्र का दान करना चाहिए और तुलसी का पौधा लगा करके उसकी सेवा करने से आपको बहुत अच्छा लाभ अपने जीवन में मिलने लगता है। इसके बाद छठा जो प्रकार है वो है महापद्म काल सर्प दोष। महापद्म काल सर्प दोष के निदान के लिए हनुमान मंदिर जाकर के नियम से सुंदरकांड पढ़ना चाहिए। ये उपाय आप नाग पंचमी से भी आरंभ कर सकते हैं और पितृपक्ष में किसी भी तिथि से इसको आप शुरू कर सकते हैं। और श्राद्ध पक्ष के दौरान गरीब और असहाय लोगों को भोजन करवा करके कुछ दान दक्षिणा उनको जरूर देना चाहिए। अगर ये नियम आप लगातार कुछ दिन तक करते हैं, 40-45 दिन तक ये दोनों उपाय, तो आपको बहुत चमत्कारी लाभ इसका देखने को मिलता है। इसी तरीके से सातवां प्रकार है तक्षक काल सर्प दोष का। तक्षक काल सर्प दोष के निवारण के लिए 11 नारियल जलते बहते हुए जल में, चलते हुए पानी में आप प्रवाहित कर दें और सफेद वस्त्र और चावल का दान किसी ब्राह्मण को करें तो आपको फायदा अवश्य मिलता है। ये उपाय आप नागपंचमी में या पितृपक्ष में कभी भी कर सकते हैं। आठवां उपाय है कर्कोटक काल सर्प दोष। ये एक प्रकार होता है काल सर्प दोष का, कर्कोटक काल सर्प दोष इसे कहते हैं। कर्कोटक काल सर्प दोष कुंडली में होने पर भगवान बटुक भैरव की पूजा करनी चाहिए। उनके मंदिर में जाकर के उन्हें दही और गुड़ का भोग लगा करके आप उनकी पूजा आराधना करें। शीशे के आठ टुकड़े जल में आप प्रवाहित करेंगे तो आपको फायदा अवश्य मिलेगा। नौवां प्रकार है शंखचूड़ काल सर्प दोष। शंखचूड़ काल सर्प दोष की शांति के लिए नाग पंचमी की तिथि में या श्राद्ध पक्ष के किसी भी दिन में रात को सोने से पहले सिरहाने के पास जौ रखें और अगले दिन उसे पक्षियों को आपको खिला देना चाहिए। पांच मुखी, आठ मुखी रुद्राक्ष के दोनों के एक एक दाने या फिर नौ मुखी रुद्राक्ष का एक दाना आप धारण करेंगे तो आपको इससे शांति मिलती है।
दसवां प्रकार है घातक कालसर्प दोष। घातक कालसर्प दोष के निवारण के लिए पीतल के बर्तन में गंगा जल भर करके अपने पूजा स्थान में रखना चाहिए। चार मुखी, आठ मुखी रुद्राक्ष के एक एक दाने आप दोनों एक साथ धारण कर सकते हैं, या फिर नौमुखी रुद्राक्ष को हरे रंग के धागे में आप धारण करेंगे। ये उपाय आप नागपंचमी पर भी कर सकते हैं और पितृपक्ष में भी कभी भी आप कर सकते हैं, इससे आपको फायदा अवश्य मिल जाता है। ग्यारहवां जो कालसर्प का प्रकार है वो है विषधर कालसर्प योग। विषधर कालसर्प के निदान के लिए परिवार के सदस्यों की संख्या के बराबर, उदाहरण के रूप में परिवार में पांच सदस्य हैं, माता पिता और दो तीन भाई बहन हैं, तो पांच नारियल आपको लेना है। इसको लेकर के एक एक नारियल पर उनका हाथ लगवा करके बहते हुए जल में आप प्रवाहित करवा दीजिए। परिवार में किसी भी व्यक्ति के ऊपर अगर विषधर कालसर्प योग होगा, उपाय आपको पांच परिवार के सभी सदस्यों के हिसाब से करना पड़ता है। भगवान शिव के मंदिर में जाकर के यथाशक्ति दान दक्षिणा देंगे तो आपको इससे फायदा अवश्य मिल जाएगा। बारहवां कालसर्प दोष का प्रकार होता है शेषनाग कालसर्प दोष। शेषनाग कालसर्प दोष होने पर अंतिम श्राद्ध पक्ष की पूर्व रात्रि को लाल कपड़े में सौंफ बांध करके सिरहाने रखें और उसे अगले दिन सुबह आपको खा लेना चाहिए। यानी जो पितृपक्ष का आखिरी दिन होता है उस रात को जो है आपको एक कपड़े में थोड़ा सा सौंफ सिरहाने रख के सोना है और अगले दिन उसे आपको स्वयं ग्रहण कर लेना है। और इसके साथ साथ दूध और जलेबी का दान गरीबों को या किसी ब्राह्मण को करेंगे तो आपको फायदा मिलेगा। ये जो उपाय है ये भी आप इसको नागपंचमी की तिथि में भी कर सकते हैं, नागपंचमी की रात में भी कर सकते हैं और पितृपक्ष में भी इनको आप कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूं कि शास्त्र से जुड़ी हुई बातें, ज्ञान की बातें जो आपको हमारे YouTube channel से प्राप्त होती हैं वो निश्चित ही पसंद आती होंगी। आप सभी से बार बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर जरूर करें और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभव। नमो नारायण।
सब्सक्राइब करें मेरे YouTube channel को, साथ में बेल आइकॉन भी दबाएं, जिससे मेरे चैनल पर हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी उपायों के वीडियोस की जानकारी आपको सबसे पहले मिल जाए। धन्यवाद।
तो यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूं, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए,
S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।